नमस्कार आप देख रहे हैं आर्माइन टीवी मैं हूँ आपके साथ आश्रिमात त्यागी और इस वक्त की बड़ी खबर का रुख करेंगे आपको बता दे के उन नाव रे पीडिता एक्सिडेंट मामले में आईबी की जाज में बड़ा कुलासा हुआ है और आईबी ने पीडिता है उसको परियात सुरक्षा नहीं दी गई थी और इस सामले में कहीं ना कहीं आजसे के जो साजिश है वो हो सकती है तो ये बड़ी खबर आपको बता रहे है तो बीजेपी विधायक के दबाव में थी यूपी पुलिस आईबी का ये कहना है पुलिस ने पीडिता को परियात सुरक्षा नहीं दी थी तो राइबरेली हाद से के पीछे साजिश हो सकती है तो राइबरेली में घटना अस्तल पर मिले साक्षे साजिश की ओर इशारा कर रहे है तो आईबी के जॉइन डिरेक्टर की जाच में ये खुलासा हुआ है और जो घटना अस्तल से सा कहीं ना कहीं यह सब तमाम शाक्षें साजुस की ओर इशारा कर रहे हैं तो साजुस की ओर आएग। कर्याफत सुरक्शा नहीं दी गई थी अब ये पूरा मामला जो है वह तूल पकड़ता जा रहा है और अब ऐसे में आईबी की जाच में जो खुलासा हुआ है उसके बाद कहीं न कहीं कई बड़े सवाल जो है वो खड़े हो गए है तो ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं आईबी ने अपनी जाच में खुलासा करते हुआ ही कहा है कि यूपी पुलिस बीजेपी विधाय के दबाव में थी और पीडिता को प्रयाप्त सुरक्षा नहीं दी गई थी और इस पूरे हाथ से को लेकर उन्होंने साज़िश की ओर इशारा कहा है उन्होंने कहा है कि घटनास्तल से जो साक्षिय मिले है वो कहीं ना कहीं इस पूरे मामले पर साज़िश की ओर इशारा कर रहे है तो IBK Joint Director की जाच में ये खुलासा हुआ है इस खबर से जुड़े रहे और पलपल की अपडेट आपको हम R9 TV पर देते रहेंगे आप देखते रहें R9 TV